हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Infinix zero thirty Android mobile phone में अगर आपका मोबाइल फ़ोन का wifi connected होने पर भी अगर आपके वाईफाई का इंटरनेट नहीं चल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए तो देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन का wifi connected होता है लेकिन वाईफाई का इंटरनेट नहीं चलता है, ठीक है। तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा, ये वाला, ठीक है। इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के android सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, वाईफाई का इंटरनेट काम नहीं करता है, ऐसी बहुत सारी android सिस्टम की जो प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना ही है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कई बार ये ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन के वाईफाई का इंटरनेट नहीं चलता है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड सिस्टम पे ऑप्शन पे टैप करना है, ठीक है। अब इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। तो ये जो तीन सेटिंग आप देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग में इंक्लूडिंग पहले से रहती है। आपको इसे नीचे की साइड रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको दोबारा से इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। तो यहाँ पर आपको जो है ना नीचे की साइड लिखा हुआ आ जाएगा network setting have been reset. इस तरीके से आपको है ना मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके वाईफाई की इंटरनेट की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ना सॉफ्टवेयर को एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लगता है कि अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर होता है ना, वो अपडेट ना होने के कारण हमारे मोबाइल फ़ोन के android सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ये सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको ये सिस्टम अपडेट टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने वाई अपने सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। इससे आपके वाईफाई की इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको सबसे ऊपर ये SIM card and mobile network पर टैप करना है। इसके अंदर आपको अपनी सिम सेलेक्ट करनी है। इसके अगले पेज में आपको नीचे ये एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपका एपीएन का पेज मिलेगा। इसमें सबसे ऊपर ये थ्री डॉट पे टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। नीचे आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में रीसेट डिफ़ॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से आपको मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को भी रीसेट करना है, जिससे आपके वाईफाई के इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों आपको अगला काम ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है, इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है, इसके अंदर आपको सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके वाईफाई की इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके वाईफाई के इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होती है सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद, तो आपको करना क्या है, आपने जिस कंपनी का वाईफाई कनेक्शन ले रखा है उस कंपनी के सर्विस प्रोवाइडर को आपको कॉन्टैक्ट कर लेना है, ठीक है।